नमस्कार दोस्तों, आपका स्वागत है अपने YouTube चैनल पीएफपी में। आज हम पर्टिकुलर सेगमेंट के बारे में बात करने वाले हैं, पर्टिकुलर सेक्टर के बारे में बात करने वाले हैं, जहां पर आप इन्वेस्टमेंट करने के बारे में सोच सकते हैं और इसी सेक्टर के दो Best Stocks के बारे में भी बात करेंगे जिसे आप बाय करने के बारे में सोच सकते हैं। और इस सेक्टर को छोटा मोटा मत समझिएगा, Nifty 50 में इस सेक्टर की ऑलरेडी Entry हो चुकी है, तो आप समझ सकते हैं कितना बेहतरीन सेक्टर होगा, कितना इंपॉर्टेंट सेक्टर होगा। ज़्यादातर लोग समझ ही गए होंगे कौन सा सेक्टर है, अगर नहीं समझे तो भी कोई प्रॉब्लम नहीं है, हम आपको बताने वाले हैं कौन सा सेक्टर है, कौन से स्टॉक्स हैं और आपको क्यों इस सेक्टर को कंसिडर करना चाहिए इन्वेस्टमेंट के लिए, वो भी चर्चा करेंगे। लेकिन उससे पहले अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज सब्सक्राइब कीजिए और रेगुलर अपडेट्स पाने के लिए नोटिफिकेशन बेल को प्रेस कीजिए। साथ ही साथ Telegram Channel को भी ज्वाइन कीजिए जिसकी लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दी गई है। तो स्टॉक का नाम आपके सामने है hdfc life। तो आप समझ ही चुके हैं कि लाइफ इंश्योरेंस सेगमेंट की हम यहाँ पर बात कर रहे हैं, तो क्यों इन्वेस्ट करना चाहिए वो सबसे पहले यहाँ पर समझ लेते हैं। तो आपको ये फैक्ट तो पता होना चाहिए कि जितना भी हमें यहाँ पर स्टॉक्स दिखाई देते हैं, जितने भी लाइफ इंश्योरेंस के स्टॉक ओवरऑल वर्ल्ड की बात कर रहा हूँ, ओवरऑल वर्ल्ड में जितने भी स्टॉक्स कंपनीज आपको दिखाई देंगी उनमें वैल्यूएशन की अगर बात करें तो इंडिया का जो लाइफ इंश्योरेंस सेगमेंट का जो वैल्यूएशन है और one of the top most हमें यहाँ पर दिखाई देता है। उसका रीजन है कि ग्रोथ के चांसेस काफ़ी ज़्यादा हैं और इसीलिए हमें भी यहाँ पर इन्वेस्टमेंट करने के बारे में सोचना चाहिए, क्योंकि इंडिया की पॉपुलेशन के हिसाब से जो लोग यहाँ पर इंश्योरेंस लेते हैं वो बहुत ही कम मात्रा में हमें दिखाई देते हैं। लेकिन आगे आने वाला समय ओवरऑल इंडिया के लिए काफ़ी अच्छा रहने वाला है और पर्टिकुलरली इंश्योरेंस सेक्टर के लिए भी काफ़ी ज़्यादा अच्छा रहने वाला है, क्योंकि आगे आने वाला जी आगे आने वाला जो समय है, आगे आने वाली जो पीढ़ी है वो यहाँ पर एजुकेटेड होने वाली है, लिटरेट होने वाली है, तो वो कंसिडर करेंगे इंश्योरेंस को, इंश्योरेंस के यहाँ पर महत्व को समझेंगे, हेल्थ हेल्थ इंश्योरेंस करवाएंगे, यहाँ पर लाइफ इंश्योरेंस करवाएंगे। तो ऑफकोर्स यहाँ पर ग्रोथ के चांसेस काफ़ी ज़्यादा हैं इस सेगमेंट में, तो यहाँ पर इन्वेस्टमेंट के बारे में सोचा जा सकता है। तो ये एक बेसिक पॉइंट है जो कि हमें समझना चाहिए कि क्यों इन्वेस्टमेंट करना चाहिए। आगे बढ़ते हैं, दो स्टॉक्स मैं आपके ला रहा हूं और सबसे पहला स्टॉक तो है hdfc life, जहां पर इन्वेस्टमेंट करने के बारे में सोच सकते हैं। ऑलरेडी Nifty 50 में एंटर कर चुका है। मार्केट कैप देखिए 1,15,000 करोड़ के आसपास की मार्केट कैप है। डिविडेंड यील्ड की बात करें तो 0% है। अगर बात करें फेस वैल्यू तो टेन रुपीज पर इक्विटी शेयर की फेस वैल्यू दिखाई देती है। इंडस्ट्री का पी 69.23 है। अगर बात करें hdfc life के पी के बारे में तो उससे भी महंगा है, 87 प्लस पी रेशियो में दिखाई देता है। प्राइस टू बुक रेशियो के बारे में बात करें तो वो है 17.0405। तो आप देख पाएंगे प्राइस टू बुक भी हमें काफ़ी ज़्यादा हमें ऊपर ही दिखाई देता है, सस्ता तो यहाँ पर दिखाई नहीं दे रहा है। तो यहाँ पर वैल्यूएशन महंगा है, उसका रीजन भी मैंने आपको बता दिया है। तो कौन से लेवल पर बाय करना चाहिए, चार्ट्स पर कैसी सिचुएशन बनी हुई है उसके बारे में भी बात कर लेते हैं। तो आप देख सकते हैं मार्च में जब भारी गिरावट हमें देखने को मिली थी तब 350 का लेवल एज ए स्ट्रॉन्ग सपोर्ट दिखाई दिया था और उसके बाद भारी तेजी भी हमें देखने को मिली, अच्छी रिकवरी देखने को मिली। ऑल टाइम हाई 650 के आसपास ये पहुंच ही चुका था, लेकिन फिर से करेक्शन देखने को मिला स्टॉक में और स्टॉक वापस नीचे आता हुआ नजर आया था। और आप देख पाएंगे फिलहाल ये अपने 200 डेज के मूविंग एवरेज के आसपास हमें ट्रेड करता हुआ नजर आता है। अगर बात करें इसके इंडिकेटर्स के बारे में तो मनी फ्लो इंडेक्स का नंबर कैलकुलेट होकर आता है 47.6।
सिक्स टू। तो आप देख पाएंगे और काफ़ी ज़्यादा वीकनेस हमें ओवर द टाइम देखने को मिले, उसके बाद वापस थोड़ी सी तेज़ी देखने को मिली, वापस यहाँ पर नीचे आता हुआ नजर आया था और वापस हमें यहाँ पर मनी फ्लो इंडेक्स का नंबर ऊपर जाता हुआ नजर आया था। लेकिन ओवरऑल अगर सिचुएशन की बात करें तो neutral to weak situation M A five में हमें दिखाई देती है। आर एस आई के बारे में बात करें तो आर एस आई का नंबर है 45.4। तो आप देख पाएंगे आर एस आई में भी ओवर द टाइम हमें काफ़ी ज़्यादा वीकनेस देखने को मिली है। एम ए सी डी के बारे में बात करें तो आप देख पाएंगे एम ए सी डी में जो क्रॉसओवर फिलहाल चलता हुआ नजर आ रहा है, यहाँ पर फिलहाल जो क्रॉसओवर चल रहा है वो बुलिश क्रॉसओवर चलता हुआ नजर आता है, लेकिन ऐसी संभावनाएं दिखाई देती है कि आगे आने वाले समय में फिर से हमें बियरिश क्रॉसओवर देखने को मिल सकता है। अगर बात करें इसके बॉलिंजर बैंड के बारे में तो आप देख पाएंगे लोअर बैंड के आसपास सपोर्ट लेने के बाद एक टेक्निकल बाउंस बैक देखने को मिला, मीडियम के आसपास पहुंचा ही था लेकिन फिर से वीकनेस कंटिन्यू रहते हुए नजर आ रही है। अपर बैंड का लेवल है 603 का लेवल, मीडियन है 582 का लेवल, लोअर बैंड है 560 के आसपास का लेवल। अगर बात करें पिवट पॉइंट्स के बारे में तो पिवट लेवल कैलकुलेट होकर आता है करंट मार्केट प्राइस के आसपास, रेजिस्टेंस है 596 का लेवल। फिलहाल स्टॉक में थोड़ी सी वीकनेस दिखाई दे रही है तो सपोर्ट्स के बारे में जान लेते हैं। 539 का सपोर्ट और दूसरा सपोर्ट बनकर आता है 519 के आसपास का लेवल। ऑल टाइम चार्ट दिखाना चाहूंगा जहां पर एक कैंडल वन मंथ को रिप्रेजेंट करती है, जिससे मुझे पता चलेगा कि कैसी मूवमेंट यहां पर बना कर दी है। तो आप देख पाएंगे लिस्टिंग के बाद काफी तेजी बनी हुई थी, स्टॉक काफी ऊपर पहुंच चुका था, 550 के आसपास जाता हुआ नजर आया था, लेकिन उसके बाद वापस गिरावट देखने को मिली। 350 के आसपास स्टॉक ने सपोर्ट लिया और 2019 का समय ओवरऑल इंश्योरेंस सेक्टर के लिए काफ़ी अच्छा रहा था, काफ़ी तेज़ी देखने को मिली थी। 650 के आसपास ऑल टाइम हाई बनाने के बाद मार्केट में क्रैश देखने को मिला, तो यहाँ पर भी ऑफकोर्स क्रैश ही देखने को मिलेगा। 350 के आसपास वापस इसने सपोर्ट लिया और वापस स्टॉक हमें ऊपर जाते हुए नजर आया था और वापस यहाँ पर गिरावट हमें दिखाई दे रही है। तो 20 मंथ्स का ये मैं एज ए स्ट्रॉन्ग सपोर्ट हमें दिखाई दे सकता है, वो लेवल कैलकुलेट होकर आता है 533 के आसपास का लेवल। तो ऐसे में अगर आपने पोजीशंस बना कर रखी है तो क्या करना चाहिए? अगर आपने ऊपर पोजीशन बना कर रखी है, आप अभी लॉस में चल रहे हैं, तो मेरा मानना है स्टॉक अच्छा है, लॉन्ग टर्म के लिए बुरा नहीं है, तो आप इसे कंटिन्यू होल्डिंग कर सकते हैं। अगर आपने नीचे पोजीशन बना कर रखी है, आप अभी प्रॉफिट में चल रहे हैं, लॉन्ग टर्म के लिए लिया है तो कंटिन्यू होल्डिंग कीजिए। लेकिन अगर आपने शॉर्ट टर्म के लिए लिया है तो अगर ये 200 डेज का मूविंग एवरेज जो कि 556 के आसपास बनकर आता है, ये लेवल टूट जाता है तो आपको यहाँ पर एग्जिट के बारे में सोचना चाहिए। अब बात करें यहाँ पर फ्रेश बाय के बारे में, तो जो पहला सपोर्ट हमें यहाँ पर दिखाई देता है वो है यहाँ पर 530 से करके 560 का लेवल। ये पहला सपोर्ट हमें यहाँ पर दिखाई देता है जहां पर आप बाइंग करने के बारे में सोच सकते हैं। अगर बात करें इसके दूसरे सपोर्ट के बारे में तो दूसरा सपोर्ट यहाँ पर दिखाई देता है 490 से करके 520 का सपोर्ट। ये है दूसरा सपोर्ट जहां पर स्टॉक सपोर्ट लेने के बारे में सोच सकता है। तो यहाँ पर दोनों सपोर्ट मैंने आपको बता दिया है, अपने नेचर के हिसाब से यहाँ पर आप बाइंग करने के बारे में सोच सकते हैं। अगर आप यहाँ पर दोनों लेवल पर बाइंग डिप्स करते हैं तो भी कोई प्रॉब्लम मुझे दिखाई नहीं देती है। पहले स्टॉक के बारे में तो हमने बात कर ली, दूसरे स्टॉक के बारे में भी चर्चा कर लेते हैं। तो दूसरा स्टॉक है SBI life insurance, जहां पर आप इन्वेस्टमेंट करने के बारे में सोच सकते हैं। दोनों ही अच्छे शेयर्स है, hdfc life और sbi life। तो यहां पर भी इन्वेस्टमेंट किया जा सकता है। करंट मार्केट प्राइस है 805.9, जो कि हमें 1.85% नीचे दिखाई दिया है। मार्केट कैप है 80,000 करोड़ के आसपास, डिविडेंड यील्ड जीरो है, फेस वैल्यू टेन रुपीज़ पर इक्विटी शेयर है। अगर बात करें इंडस्ट्री का पी तो 69 प्लस है। अगर बात करें इसके पी रेशियो के बारे में तो 55.9 दिखाई देता है, यानी कि इंडस्ट्री के मुकाबले सस्ता दिखाई दे रहा है और hdfc life के कंपैरिजन में भी थोड़ा सा सस्ता दिखाई देता है। अगर बात करें प्राइस टू बुक रेशियो के बारे में तो 9.22 का प्राइस टू बुक दिखाई देता है। तो आप समझ सकते हैं hdfc life के मुकाबले इसका वैल्यूएशन हमें काफी ज्यादा चीप दिखाई देता है। तो अब चलते हैं चार्ट्स पर, वहां पर कैसी सिचुएशन बनी हुई है उसके बारे में भी बात कर लेते हैं। तो आप देख सकते हैं मार्केट में जब हमें भारी गिरावट देखने को मिली थी तब 520 के आसपास स्टॉक ने सपोर्ट लिया था और वापस हमें तेजी दिखाई थी। स्टॉक हमें 900 के आसपास जाता हुआ नजर आया था, लेकिन वापस यहाँ पर वीकनेस बनती हुई नजर आ रही है। 800 के आसपास हमें ट्रेड करता हुआ नजर आता है। लास्ट ट्रेडेड प्राइस तो हमने जान लिया है। यहाँ पर अगर बात करें करंट सिचुएशन के बारे में तो आप देख पाएंगे सारे मूविंग एवरेज के नीचे फिलहाल हमें ये ट्रेड करता हुआ नजर आता है। 200 डेज का मूविंग एवरेज भी हमें यहाँ पर टूटता हुआ नजर आता है। अगर बात करें इंडिकेटर्स के बारे में तो मनी फ्लो इंडेक्स का नंबर कैलकुलेट होकर आता है 24.0209। आप देख पाएंगे काफी ज्यादा वीकनेस ओवर द टाइम देखने को मिल रही है और ऑलरेडी ये ओवरसोल्ड सिचुएशन में एंटर कर चुका है। अगर ये 20 के भी नीचे चला जाता है तो हाईली ओवरसोल्ड सिचुएशन भी हमें यहाँ पर दिखाई दे सकती है। आरएसआई के नंबर के बारे में बात करें तो आरएसआई का नंबर है 40.04। तो आप देख पाएंगे ओवर द टाइम आरएसआई में भी काफी ज्यादा वीकनेस हमें यहाँ पर देखने को मिल रही है। एमएससीडी के बारे में बात करें तो आप देख पाएंगे एमएससीडी में जो सिचुएशन यहाँ पर देखने को मिलती है, यहाँ पर एमएससीडी में बियरिश क्रॉसओवर आज ही हमें बनता हुआ नजर आ रहा है, जो कि दर्शा रहा है कि आगे आने वाले दिनों में और भी गिरावट हमें देखने को मिल सकती है। बॉलिंजर बैंड की मीडियन के नीचे आज हमें क्लोजिंग देखने को मिली है। मीडियन है 831 का लेवल, अपर बैंड है 874 का लेवल, लोअर बैंड है 788 के आसपास का लेवल। अगर बात करें इसमें पिवट पॉइंट्स के बारे में तो पिवट लेवल कैलकुलेट होकर आता है 822 का लेवल, रेजिस्टेंस है 864 का लेवल, लेकिन स्टॉक में फिलहाल गिरावट हो रही है। तो सपोर्ट्स को जान लेते हैं। 768 का लेवल दिखाई देता है और दूसरा सपोर्ट जो दिखाई दे रहा है वो है 726 के आसपास का लेवल। अगर बात करें इसके ऑल टाइम चार्ट के बारे में, जहां पर एक कैंडल वन मंथ को रिप्रेजेंट करेगी, जिससे हमें पता चलेगा स्टॉक में कैसी मूवमेंट बनी हुई है। तो आप देख पाएंगे लिस्टिंग के बाद कुछ ज्यादा गेंस तो देखने को नहीं मिले थे, एक ही जोन में ट्रेड करता हुआ नजर आया था, उसके बाद गिरावट देखने को मिली। लेकिन जैसे कि मैंने कहा इंश्योरेंस सेक्टर के लिए 2019 का ईयर काफी अच्छा रहा था, काफी तेजी देखने को मिली, 1100 के आसपास ये ऑलरेडी पहुंच चुका था, फिर हमें गिरावट देखने को मिली और 550, 520 के आसपास स्टॉक ने सपोर्ट लिया जब मार्केट में क्रैश देखने को मिला और स्टॉक ने रिकवरी दिखाई दी, लेकिन स्टॉक वापस हमें नीचे आता हुआ नजर आता है। इंपॉर्टेंट सपोर्ट है इसका 20 मंथ्स का ईएमए, 20 मंथ्स के ईएमए के आसपास फिलहाल ये ट्रेड करता हुआ नजर आता है। 20 मंथ्स का ईएमए फिलहाल कैलकुलेट होकर आता है 798 के आसपास का लेवल। तो ऐसे में अगर आपने पोजीशंस लेकर रखी है तो क्या करना चाहिए, अगर आपने ऊपर पोजीशन बनाकर रखी है, आप अभी यहाँ पर लॉस में चल रहे हैं, स्टॉक अच्छा है, लॉन्ग टर्म के लिए अगर आप यहाँ पर बने रह सकते हैं तो बने रहना चाहिए। और अगर आपने इसमें नीचे पोजीशन बनाकर रखी है, आप अभी प्रॉफिट में चल रहे हैं, लॉन्ग टर्म के लिए लिया है तो कोई भी प्रॉब्लम नहीं है, लेकिन अगर आपने शॉर्ट टर्म के लिए लिया है तो यहाँ पर समझने वाली बात है कि फिलहाल सारे मूविंग एवरेज के नीचे हमें ट्रेड करता हुआ नजर आता है। तो यहाँ पर फिलहाल थोड़ा सा मोमेंटम बियरिश होता हुआ नजर आता है, तो शॉर्ट टर्म के लिए लिया है तो प्रॉफिट बुकिंग के बारे में सोच सकते हैं।
अगर बात करें यहाँ पर फ्रेश बाइंग के बारे में तो ओवरऑल दोनों ही स्टॉक्स काफ़ी अच्छे हैं, अपने Portfolio में ऐड भी किया जा सकते हैं। और साथ ही साथ अगर आप अपना Portfolio हमसे रिव्यू करवाना चाहते हैं तो उसका लिंक भी हमने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया है। तो यहाँ पर लेवल्स की अगर बात करें तो यहाँ पर जो पहला सपोर्ट हमें दिखाई देता है स्टॉक का, पहला सपोर्ट बनकर आता है सेवन सिक्सटी से करके एट हंड्रेड का लेवल, जो कि पहले सपोर्ट के तौर पर हमें दिखाई दे सकता है, जहाँ पर आप बाइंग करने के बारे में सोच सकते हैं। दूसरा सपोर्ट जो हमें दिखाई देता है वो है सिक्स एटी से करके, डिस्टर्बेंस के लिए माफ़ कीजिएगा, तो यहाँ पर जो दूसरा सपोर्ट बनकर आता है वो है यहाँ पर 700 से करके 740 का लेवल, जहाँ पर आप इन्वेस्टमेंट के बारे में सोच सकते हैं। तो दो लेवल्स मैंने आपको बता दिए हैं, अपने नेचर के हिसाब से बाइंग के बारे में सोच सकते हैं, वरना बाय एंड डिप्स भी कर सकते हैं दोनों लेवल्स पर। तो दोनों ही स्टॉक्स अच्छे हैं जहाँ पर आप इन्वेस्टमेंट करने के बारे में सोच सकते हैं। यहाँ पर अगर एक ही स्टॉक को अगर आपको चूज करना है तो HDFC life of course fundamentally ज़्यादा स्ट्रॉन्गर हमें यहाँ पर दिखाई देता है, लेकिन यहाँ पर वैल्यूएशन के बेसिस पर भी वो चीज़ हमें यहाँ पर फैक्टर्ड इन होती हुई नजर आती है, जो कि हमने देखा sbi life के मुकाबले hdfc life का जो वैल्यूएशन है वो ऑलरेडी ऊपर दिखाई देता है। तो यहाँ पर आप अपना कॉल ले सकते हैं या फिर दोनों में भी इन्वेस्ट करने के बारे में सोच सकते हैं। और यहाँ पर आईसीआईसीआई प्रूडेंशियल को मैंने इंक्लूड नहीं किया, उसका मतलब ये बिल्कुल भी नहीं है कि वो एक अच्छा स्टॉक नहीं है। यहाँ पर हम Nifty 50 stocks के बारे में बात कर रहे हैं और hdfc life को ऑलरेडी Entry मिल चुकी है और sbi life को भी Entry मिलने वाली है। तो इसीलिए मैंने दो स्टॉक्स बताए जो कि hdfc life और sbi life, दोनों ही स्टॉक्स अच्छे हैं जहां पर आप इन्वेस्टमेंट करने के बारे में सोच सकते हैं। अपनी एनालिसिस कीजिए और उसके बाद ही आपको इन्वेस्टमेंट करना चाहिए। तो अगर आपको ये वीडियो पसंद आता है तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, कमेंट कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और मुझे मोटिवेट कीजिए। Thank you, stay happy, happy investing.